तो बैई जासे थोर टाइम पहले मेट से अगर कोई पूछता ना कि 20 से सेग्मेंट में कौई सा स्मार्टफोन लेना है तो बैई मैं कुछ पता ही नहीं पता था क्योंकि कोई ढंके स्मार्टफोन थे लेकिन आज की डेट में इतने सारे फोन लाउंच हो रहे हैं कि मैं कि वो और आईक्यू बेस वेरेंट में 8GB रैम 128GB के साथ में आते हैं दोनों का प्राइज ही 20,000 है और आफ्टे डिसकाउंट आपको 18,000 रुपे का मिलेगा वड़ा बहुत 500,000 रुपे उपर नीच होता रहता है कोई बड़ी बात नहीं है पोको एक सिक्स आपको 20,000 रुप प्लास्टिक प्लास्टिक के उपर तो आपको कौन सा समझ में आता है अब आईक्यू में ऐसा पैटन बना हुआ है पीछे डाइमंड कट सा जूकि रियल्मी के रियल्मी वन में में देखने के लिए मिला था तो वह काफी लोग अच्छा लग सकता आईक्यू में यह फैदर लेकिन पोको के पास एक एडवांटेर को मिल जाता है उपर से आयर ब्लाशर मिल जाता है पोको में हमें तीनों ही फोंस में लेकिन पोको के अंदर तीनों में ही अठारा सो निट्स की पीक ब्रैक्टस मिल जाती है और लेकिन पोको के अंदर डॉली वीजन का सपोर्ट थीनों में वाइडवल लवन का सपोर्ट मिल जाता है ओटीड प्लैटफॉर्म में फुल इसटी में कंटेंट आप स्प्रिंग कर सकते हो मैंने नेट्फ्लिक्स में भी चेक करके देखा था तो तीनों फुल इसटी का सपोर् स्पाइब करता है जाँ प्ला को से मोख में बहुत ही कम ब्स लगते हैं और अब अदल को साफ ही स्यस्कराइब का था Do कि फूर ही तो पर content देखना उबर से 10 bit का support भी है तो अगर आप उस तरीके कुछ content अगरा देखो कि तो काफी ज्यादा मज़ा आ जाएगा और जो डॉल्ब विजन का support दियागे Netflix में वो इसको एक एज तो देता है सबसे पढ़ाए वांटेज पता है पोको के पास किया कि इसमें सब्सक्राइब कोई नीचे ही है ऐसे उपर नहीं मिलेगा तीनों बढ़िया तरीके से काम कर जाते हैं तो पर कोई दिक्कत नहीं है इसको जादा मेजर फराग आपको नहीं मिलेगा तीनों बढ़िया मिल जाते हैं यहां पर आईक्यू वाले थोड़ा सा बाद लोग इंटरस रखते हैं तो देखो आईक्यू और वीवो के इंदर डाइमन सेटी का 7200 प्रोसेसर मिल जाता है चार नेनोमीटर वाला प्रोसेसर है जबकि भाई पोको एक्सिक्स में मिल जाता है मैं स्नैप्ट्रकन का सेवन एस जैन टू प्रोसेसर है क्योंकि है भी पोको में कोई मेमरी कार्ड का स्लॉट नहीं है सिर्फ दो इसी में आप लगा सकते हो देखो तीनोगी स्मार्टफों के लाइफ के टास्क आप कोई भी कर लो एप ओपनिंग वगरा कर लो कुछ भी कर लो यूई वागरा में मूव करना हो गया वो सब कुछ एक्ताँ स्मू और आइक्यो और वीवो नहीं यहाँ पर सात लाग क्रॉस कर जाते हैं गीकपन 6 के पुरिजल्ट्स आप यहाँ पर देख लो उसके बाद सीपी वर्टिंग टेस्ट भी हमने किया था स्टोरे रीट्राइट स्पीड भी आपके सामने हैं और उसके वर्जिंस भी आप बहुत जादा मेजर नहीं लेकिन हम मिल जाते हैं वीवो टी और आइक्यू जीना इनके इंदर ना उल्मोस्ट परफॉर्मस है जम करते हैं तो आइक्यू जीना जादा निकल जाता तो तो क्लियरली बताता हूं गेमिंग के लिए अकर कोई फोन चाहिए इन तीनों में से त जैनों का सऊचिए जैनों परफोमेंस में को इस्उ नहीं आएगा तो तीनों Peng अवेर ज्रकामेंदा कमेंता है वहिए यहिए वह से मेंड़ें मिल जाता है बागे जीनों स्मार्ट फॉन्स में दो मेंगे अक फाल्तु हाले कामरा मिल जाता है ठीक है तीनों में ही सेलफी कैमरा 16 अब बात करें आप वीडियो रिकॉर्डिंग की तो तीनों स्मार्टफोंस 4K 30FS पे रेर फेसिंग कैमरा से वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं उसके कैमरा सेंपल्स वगरा भी मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं तो चक आउट कर लो और अब पीछे सन है किस तरह किसे सन को बैलेंस कर रहा है सारी चुछ आपको आपको लग रही होंगे ठीक है तो यह वाली वीडियो फ्रंट फेसिंग कैमरा से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं और देखो यह पेड़ों के बीच में से दूप आ रही है हमारे फेस के उफफार ऐसे अल की बात करते लो लाइट से स्टार्ट करेंगे अब देखो आईक्यू और वीवो के अंदर मेरे को लो लाइट के अंदर ओवर शार्पनिंग वाला थोड़ा सा इशू देखने के लिए मिला था वैसा सारी इमेजिस मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं पोट्रेट मोड की वीवो और यू भी थोड़े बहुत एज डेक्शन को खराब करते हैं बट भाई पोको से बेटर रहते हैं लो लाइट के अंदर आप के उपर आ जाते हैं तो आईको और वीवो आपको पता है थोड़े आई प्लीजिंग पॉप हो गयाते हैं वेरा जो पोको है वो एक्दम आप एरिया कैप्चर कर बाता है और कॉलिटी वगर आप यहां पर देखी रहे हो सारी इमेजिस के अंदर आईक और वीवो यहां बहुत ही अच्छी तरीके से शेडों वगरा को मैनेज कर लेते हैं डार्क नहीं रहती है इसे कम लाइट वाला पोर्शन हो जाता है ना वेर से आप गरें और वीवो बहुत यह च्छी तरीके से करपा है क्योंकि similar से phone है similar similar camera है लेकिन slightly जाना वीव के पास रहता है बहुत आइससा कूछ difference नहीं है जितनी फोटो से हमने क्लिक कर ही वीवो और IQ के अंदर red tint रहता है और Xiaomi के अंदर yellow tint रहता है तो इंस शौट में ही बोल के उपर चलते हैं सेम ही है मतलब सिमिलर क्या यार फंटेश 14 है ठीक है मिय 14 मिल जाता है आपको शामी के अंदर पोको के अंदर ठीक है आप देखो वीव और IQ के अंदर सेम सॉफ्टर है तो भाइक बहुत सारे फीचर सारी चीज़े मिल जाती है उसके साथ ब्लोट वेर्स भी जो स्टॉक एप्स हैं वो फालती की नोटिफिकेशन नहीं भेजती है बागे तीनों ही फोन में आप बंद वगयरा कर सकते हो लेकिन वीव का और IQ का युए नमर को थोड़ा जादा पुराना लगता है मियुए थोड़ा जादा बेटर लगता है अब काफी लोग है जो भा जादा बात क्या आती है इसमें जादा अपडेट मिल रहे हैं जादा साल के सिग्रेटी पैच मिल रहे हैं लेकिन भाई यह अभी भी Android 13 के ऊपर चल रहा है Android 14 इसमें नहीं मिल रहा है वेरस दोनों फोन्स जो बाकि के आईक्यू वीव हो है वो नहीं लाउंच हो एंडर 14 के लेना अब आते हैं बेटरी के ऊपर तो दोनों स्मार्ट फोन के अंदर 500 इमस की बैटरी मिलती है ज्यादा फरक नहीं बड़ेगा चार्जिंग की बात करते हैं तो आईक्यू वीव और तीनों बड़ियां यहां पर सकते हो तीनों फोन से 6-7 घंटे का स्कून टाइम आपक करने वाला हूँ इनके वाई साथ आठ कंपेडिटर से तो आठ नौ फून को सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आ रहा है भी तक तो लाइक कर देना कॉल को रिटी की बात करते हैं तो इसे वाइफाइ वगरा का सपोर्ड भी बढ़िया आ जाता है कोई दिक्कत नहीं आत अच्छा चाहिए तो आईकू जी नाइन ले लो भाई काफी अच्छे प्राइस पर मिल जाएगा 128GB की बेस्टोर्ज के साथ में आगा बट यह धियान रखना है मेमरी काड़ लग जाता है एड़फोन जैक वगरा नहीं है सौफ्टर से थोड़े से कॉम्प्टर माइस करना पड़ेगा एड़ वगरा बंद कर लेना नोटिफिकेशन सिस्टम एप्स की बंद कर लेना फंटच ओएस में भाई होट अप्स ओडिकेंस वगरा ओफ कर लो को दिक्कत नहीं आएगी पोको आप लेना चाथ हो तो ले सकते हो कि बेस स्टोरेज जादा है कैमरा जादा कर आ आल राउंड पैकेज है वीवो का टी-3 तो मैं शायद यह वाला स्मार्टफोन ज्यादार लोगों को रेकमेंड कर पाऊंगा आईक्यू जीना और वीवो टी-3 तो आप यह देख सकते हो बागी बहुत सारे स्मार्टफोन है अब डिसकाउंट के बाद सस्ते हो के सवाली प अनबाइस हो के साथ चीज़ा बताता हूं जो फोन में जो अच्छा है जो फोन में जो खराब है बाई सब कुछ बता दिया डिसेजन आप ले सकते हो मिल दिया नेक्स वीडियो में तब के लिए बाई एंड टेक केर